ओके स्टूडेंट, तो चलिए आज हम पेज नंबर टेन की एक्टिविटी देखते हैं। आपको करना क्या होगा, इस तरीके से मैप दिया हुआ है, ठीक है। इस मैप में आपको क्या फाइंड आउट करना है, you want to find out the extent of India, long latitudinal extent and the longitudinal extent. तो पहली बात तो ये है कि उसको देखना कैसे है। देखिए यहाँ आपको कुछ खड़ी और ऐसी आड़ी लाइनें दिख रही है। देखो हमारे इस मैप को हमने आड़ी और खड़ी लाइनों में क्या किया है, डिवाइड किया है, ठीक है। ये जो खड़ी लाइन होती है इसको कहते हैं लॉन्जिट्यूड। क्या कहते हैं? लॉन्जिट्यूड, ओके। और ये जो आड़ी लाइंस होती है उसको क्या कहते हैं? लैटिट्यूड, ठीक है। अब हमें अगर लॉन्जिट्यूडनल और लैटिट्यूडनल extent देखना है तो इसका मतलब क्या देखना होगा कि ये जो है हमारा यहाँ से लेके यहाँ तक जो इंडिया है वो लॉन्जिट्यूड में, मतलब यहाँ का कौन से लॉन्जिट्यूड से ये स्टार्ट हो रहा है और इधर में कौन से लॉन्जिट्यूड से ये क्या हो रहा है, आ, एंड हो रहा है। तो ये हमें देखना होगा कि इसका इधर से ये, ये कौन सी साइड है, this is the west side, okay, और ये ईस्ट साइड। तो यहाँ देखो कि इधर से कितने, कौन सा लॉन्जिट्यूड इसको टच करके जा रहा है और इधर से कौन सा लॉन्जिट्यूड इसको टच करके जा रहा है। तो यहाँ पे हमने ऑलरेडी लिखा है 68 degree and 7 east, okay, east बोले तो इधर देखो यहाँ पे कुछ होगा, सॉरी ये तो वेस्ट साइड हो गया, हाँ सॉरी ये वाला देखो दिखा यहाँ पे, ये 68 है और 68 डिग्री और उसके बाद क्या बोला गया है यहाँ 7 मिनट। इसका मतलब यहाँ से इधर में थोड़ा ये जो है यहाँ से जो लाइन गुजर रहा है वो 68 डिग्री और 7 मिनट, मतलब यहाँ से अगर मैं ऐसा ड्रॉ करती हूँ कुछ तो थोड़ा सा कोशिश कर रही हूँ, तो ये जो लाइन होगा ये 68 डिग्री, 68 डिग्री और 7 मिनट पे होगा, ठीक है। और यहाँ देखो ई लिखा हुआ है, ई बोले तो ईस्टर्न हेमिस्फीयर। जैसे कि अगर हम इस पृथ्वी को ऐसा निकालते हैं, इसको अगर हम ऐसा डिवाइड करते हैं तो ये नॉर्थ और ये हो गया साउथ, इसको कहेंगे नॉर्थ हेमिस्फीयर और इसको कहेंगे साउथ हेमिस्फीयर, ठीक है। अब अगर इसको हम इस तरीके से कट करते हैं, ठीक है, तो ये बन जाएगा आपका, ये कौन सा साइड है, ईस्ट साइड, और ये कौन सा है, वेस्ट साइड। तो ये बन जाएगा आपका ईस्टर्न हेमिस्फीयर और ये बन जाएगा आपका वेस्टर्न हेमिस्फीयर। अब देखो इंडिया और ब्राजील किधर में है। इंडिया जो है इधर में कहीं तो है ऐसा, ठीक है, यहाँ कहीं तो इंडिया है और ब्राजील इधर में कहीं तो है। तो अगर आपको location पूछा जाए इंडिया और ब्राजील का, तो इंडिया कौन से हेमिस्फीयर में आ रहा है? ईस्ट, और ब्राजील आ रहा है आपके वेस्ट। ऊपर से इंडिया जो है वो फुल्ली नॉर्थ पे है और ब्राजील जो है वो साउथ में है, ठीक है। तो ये आपको इन लाइनों से पता चलता है कि देखो इंडिया का जो हमने यहाँ पे लिया है 68 डिग्री एंड 7 ईस्ट, और दूसरा है यह इधर 96 के थोड़ा बाद है ना इधर, और ये भी क्या हो जाएगा ईस्ट। तो ये देखो 97 डिग्री 25 मिनट है, यहाँ पे 96 के बाद ये बन गया 97, 97 डिग्री 25 मिनट, ठीक है। तो ये उसका लॉन्जिट्यूडनल extent हो गया। तो अब आपको लैटिट्यूडनल extent देखना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं जाएगा। ये देखो, ये आप यहाँ this is what the 8 line है ना, India starting from this 8, तो नॉर्थ में, नॉर्थ बोले तो नॉर्थ हेमिस्फीयर में है, ठीक है। मैंने पहले ही बोला कि इंडिया नॉर्थ में है, this is the north and this is the south, है ना। ब्राजील साउथ में है और ये नॉर्थ में है और ईस्टर्न में है, इसलिए देखो ईस्टर्न में है इसलिए यहाँ पे ई दिखा हुआ है, और ये नॉर्थ में है इसीलिए यहाँ पे आप इधर देखोगे तो दिया नहीं है, but it is a north, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट हो रहा है north degree and 4 minute और एंड कहाँ पे हो रहा है इधर। कितना है ये, कितना हो सकता है 36 के अबव है, इसका मतलब ये 37 डिग्री 6 मिनट पे है, ठीक है। इतना तो क्लियर है। फिर यहाँ पूरे क्या है इसके ये स्टेट्स है, तो आप लोगों को क्या करना है, पूरे स्टेट्स को लर्न करना है। कर्नाटका कहाँ है, गोवा कहाँ है, महाराष्ट्र कहाँ है, दीव दमन, गुजरात, ये सारे चीजें आपको क्या होनी चाहिए, लर्न होनी चाहिए। दूसरी, अभी देखो ये क्या है, ये जो ब्लू दिखा रहा है, these are the water bodies. You have to know कि भाई ये वेस्ट साइड में कौन सी वाटर बॉडी है, ईस्ट साइड में कौन सी है, वेस्ट में कौन सी है, साउथ में कौन सी है, आपने देखना है। देखो वेस्ट में अरेबियन सी है, साउथ में इंडियन ओशियन है और ईस्ट में बे ऑफ बंगाल है, ठीक है। उसके बाद उसकी ये जो साइड है ये वेस्टर्न साइड है, वेस्टर्न साइड में कौन सी कंट्रीज उसकी नेबरिंग कंट्रीज है, नेबरिंग कंट्रीज बोले तो इंडिया से जुड़ी हुई है। देखो पाकिस्तान यहाँ से जुड़ा हुआ है और इधर में कश्मीर में यहाँ से थोड़ा सा अफगानिस्तान जुड़ा है, यहाँ से, यहाँ से लेके इधर अफगानिस्तान। फिर ये पूरा जो है चाइना है, ठीक है, चाइना देखो इधर से भी इतनी पूरी लाइन चाइना से जुड़ी हुई है, then यहाँ से इतनी लाइन सिक्किम से जुड़ी हुई है, फिर यहाँ भूटान है, यहाँ नेपाल है, यहाँ बांग्लादेश है, और इधर फिर से ये जो अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश से लेके यहाँ पूरा क्या जुड़ा हुआ है, चाइना जुड़ा हुआ। फिर इधर अगर आप नागालैंड मणिपुर की तरफ आते हो तो मिजोरम ये कंट्री, सॉरी मिजो म्यांमार ये कंट्री जुड़ी हुई है। तो इंडिया के ये सारे क्या है, नेबरिंग कंट्रीज है। आपको क्या करना है कि कौन से साइड में कौन सी कंट्री है उसकी लिस्ट बनाना है और इस तरीके के टेबल में उसको फिल करना है। जैसे कि देखो डायरेक्शन नॉर्थ साउथ में कौन से नेबरिंग कंट्रीज है, अब देखो नॉर्थ साउथ कौन सी है ये, अब नॉर्थ साइड में कौन सा है, अफगानिस्तान है, ठीक है, उसके बाद ये चाइना दिख रहा है, ठीक है, then ये नेपाल भी नॉर्थ की तरफ ही दिख रहा है और भूटान भी नॉर्थ की तरफ दिख रहा है, ठीक है। अब क्या नॉर्थ साइड में कोई नेबरिंग वाटर बॉडी है, दिख रहा है यहाँ पे कोई समंदर? नहीं, तो ये ब्लैंक आ जाएगा यहाँ। सेम अभी वेस्ट साइड, ये वेस्ट साइड है, ये वाली वेस्ट साइड है, वेस्ट साइड में कौन सी कंट्री दिख रही है, पाकिस्तान। और वेस्ट साइड में कोई वाटर बॉडी है क्या? यस, अरेबियन सी है, तो आप इसको अरेबियन सी करके दे सकते हो, ठीक है। यहाँ आप बोल सकते हो कि टीचर ये तो नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट साइड में है या फिर ये साउथ वेस्ट साइड में है, तो यहाँ हमने जो सब साइड से उसको कंसिडर नहीं किया, सिर्फ मेन साइड को कंसिडर किया, बोले तो उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, ठीक है। उसके बाद सेम आपको साउथ और ईस्ट के लिए भी करना है, जो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी दिया हुआ है। So you can just see this, read this and your all queries will be clear. एक चीज और, आपको इस तरीके से इंडेक्स बनाना जरूरी है हमेशा, क्योंकि आप जब मैप में जब फील करते हो तो कौन सी चीज से क्या शो कर रहे हो ये दिखाना जरूरी है। तो देखो यहाँ पे ये जो लाइनिंग है वो इंटरनेशनल बाउंड्रीज के लिए हमने यूज की है, ये वाली जो लाइनिंग से यहाँ देख रहे हैं स्टेट बाउंड्रीज के लिए, और इस तरीके से जो डॉट यूज किया है ये ये इंडिया के कैपिटल के लिए। बहुत बार वेयर is Delhi करके आता है, आप बच्चे बराबर लिखते नहीं हो, देख लो दिल्ली कहाँ पे है, यहाँ दिल्ली है, ठीक है। उसके बाद ये अंडमान और निकोबार है। इंदिरा पॉइंट देखो सबसे लास्ट है, इंदिरा पॉइंट ये इंडिया का सबसे लास्ट पॉइंट है अगर पूरा इंडिया को कंसिडर किया जाए तो, या फिर सिर्फ ये मेन लैंड को अगर कंसिडर करते हैं तो यहाँ पे कन्याकुमारी है, ये लास्ट पॉइंट आता है, ठीक है। और आप देख सकते हो कि देखो यहाँ से जो है ये जो लाइन दिख रही है this is the international boundary मतलब इस लाइन के इधर में श्रीलंका है और उधर उधर का जो समुंदर है वो इंडिया का है। अब देखो इधर में भी हम देखते हैं, यहाँ तक जो है ये इधर से म्यांमार की, म्यांमार का क्या है समुंदर है, लेकिन यहाँ से लेके यहाँ तक का जो समुंदर है वो हमारा है। फिर इधर से इंडोनेशिया का शुरू हो रहा है, फिर ये वाला भी पूरा पोर्शन कौन सा है, इंडिया का है। इधर भी आप देख सकते हो ये है आपका लक्षद्वीप, ये जो छोटे छोटे आइलैंड दिख रहे हैं this are the Lakshadweep, okay. और ये अरेबियन सी, ये भी हमारी बाउंड्री है। इस तरीके से आपको पूरा ये मैप को क्या करना है, रीड करना है, उसके लिए मैप्स परचेस करना है और मुझे आपको दिखाना है, ठीक है।